इस मॉड्यूल में हम क्वालिटेटिव डेटा के एक और अहम एस्पेक्ट रिलायबिलिटी ऑफ डेटा पे बात करेंगे। स्टार्ट करने से पहले मैं दोबारा आपसे अर्ज़ करूं कि ये लफ्ज़ रिलायबिलिटी जो हमने लिखा है यहाँ पे, असल में ये हमने क्वांटिटेटिव जो डेटा है उसकी टर्मिनोलॉजी से ड्रॉ किया और सिर्फ आपको समझाने के लिए कॉन्सेप्ट कि ये उससे एसोसिएटेड है। लेकिन अमूमन हम जब रिलायबिलिटी ऑफ डेटा की बात कर रहे होते हैं क्वालिटेटिव रिसर्च में, तो उससे मुराद हमारी रिलायबिलिटी एग्जैक्टली नहीं है, बल्कि हम उसकी ट्रस्टवर्दीनेस की गुफ्तगू करते हैं। आपका डेटा कितना ट्रस्टवर्दी है या कितनी उसके अंदर कंसिस्टेंसी है, रिलायबिलिटी इन टर्म्स के आप अगर उसको रिपीट करें तो दोबारा यही इंफॉर्मेशन निकलेगी या यही इंफॉर्मेशन आएगी, इसका इम्कान कितना है। तो ये बेसिकली रिपीटेबिलिटी को या रिपीटेडनेस को, किसी के प्रोबेबिलिटी ऑफ रिपीटेडनेस को इंश्योर करने का नाम होता है। इसको इन्हेंस करना हो, अगर आपने आपने ये इंश्योर करना हो कि आपका जो क्वालिटेटिव डाटा है उसमें रिपीटेबिलिटी का करेक्टरिस्टिक मौजूद है, तो आप इसके लिए चंद सादा से मेजर जो हैं वो ले सकते हैं जिससे इसको इंश्योर किया जाए। पहली बात, कंसिस्टेंसी इन डेटा कलेक्शन, इसका पहला फीचर है या पहला स्टेप आप कह लीजिए जिसको आप इंश्योर कर सकते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आप कोशिश करिए कि जो आप डेटा कलेक्ट करें, अगर उसमें सेटिंग्स बदल दी जाएं, डेटा सोर्सेज बदल दिए जाएं, पॉइंट ऑफ टाइम चेंज कर दिया जाए जब वो डेटा कलेक्ट किया जा रहा है, तो भी आपके पास जो इंफॉर्मेशन निकले वो उसी नौइयत की हो जो, जो पहले निकली थी। यानी आप ये तीन चार चीज़ें देखिए कि data sources, settings, point of time जहाँ पे आप डाटा ले रहे हैं, ये तीन बातें मैं बदल भी दूँ तो फिर भी जो इंफॉर्मेशन मेरे पास कलेक्ट हुई है वो अपने करेक्टरिस्टिक्स में वही रहे जो पहली सूरत हाल में थी, बदलने से पहले थी। तो मैं ये कहूँगा कि मैंने जो इन्फॉर्मेशन ली है अब वो किसी हद तक सोर्स इंडिपेंडेंट है, सेटिंग इंडिपेंडेंट है या टाइम इंडिपेंडेंट है। तो अगर कोई इन्फॉर्मेशन इन चीज़ों के बदलने से नहीं बदल रही तो बुनियादी तौर पे आप देखिए तो वही फीचर है जो पहले मैंने कहा था रिपीटेबिलिटी का, वो उसमें आ गया।
जब मैं ये कर लूँ तो एक और ज़रिया जो इसको इंश्योर करने का हो सकता है वो इसकी पायलट टेस्टिंग है। आपने जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की, आप उसकी पायलट टेस्टिंग कर लीजिए। पायलट टेस्टिंग से यहाँ मुराद ये है कि आप अपने इंस्ट्रूमेंट्स को इस्तेमाल करते हुए और सोर्सेज पे चले जाएं। एक पहले एक सेट ऑफ सोर्सेज से डाटा लें, फिर दूसरे सेट ऑफ सोर्सेज से लें, फिर तीसरे सेट ऑफ सोर्सेज से लें, और आप देखें कि क्या हर दफ़ा रिपीटेबिलिटी इंश्योर होती है या नहीं होती। और जिन चीज़ों में नहीं होती, पायलट टेस्टिंग आपको ये मौका देती है कि आप उन सोर्सेज इधर अपने टूल्स को करेक्ट कर लीजिए जो डाटा जनरेट कर रहे हैं, या फिर आप अपने बुनियादी जो कंस्ट्रक्ट्स हैं उन पर तवज्जो करें कि क्या उनके अंदर ये एक सिफ्त मौजूद है या नहीं है। एम्बिग्विटीज़ को एलिमिनेट करना है। दूसरे लफ्ज़ों में आपके टूल में जो डाटा जनरेट कर रहे हैं उन टूल्स में वो पॉइंट्स जहाँ पे आपको ये करेक्टरिस्टिक्स ना मिल पाएँ रिपीटेबिलिटी वाले, आप उन करेक्टरिस्टिक्स को इधर इम्प्रूव कर लें या उनको एलिमिनेट कर दें। तो इसको आप उसके बाद जो रिवाइज्ड फॉर्म ऑफ टूल आप बनाएंगे वो पहले के मुकाबले में ज़्यादा ट्रस्टवर्दी होगा या ज़्यादा रिलायबल होगा इन दैट सेंस, या उसकी ज़्यादा रिपीटेबिलिटी की करेक्टरिस्टिक्स होगी। इसी तरह एक और सोर्स ऑफ एरर जो रिलायबिलिटी को असर पे असरअंदाज होता है इसमें, वो है लोगों का, जिनके ज़रिए से डाटा कलेक्ट किया जाता है। क्योंकि डाटा की नेचर सब्जेक्टिव होती है तो डाटा कलेक्ट करने वाले शख्स की अपनी बायसेस, अपने एक्सपीरियंसेस जो हैं वो बहुत मैटर करते हैं। इस बात को कंट्रोल करने के लिए या इसको एलिमिनेट करने के लिए हम जो तरीका इस्तेमाल करते हैं वो ट्रेनिंग एंड कैलिब्रेशंस का है। अच्छा, कैलिब्रेशन का लफ्ज़ यहाँ समझने के लिए आप इसको यूँ कह लीजिए जैसे हमारे पास इंटर रेटर रिलायबिलिटी होती है कि आप मुख्तलिफ़ लोगों को जिनके ज़रिए से डाटा ले रहे हैं, एक तो आप उनकी ट्रेनिंग करें, उन्हें बेसिक कंस्ट्रक्ट समझाएं, स्कोप समझाएं, कि इंडिकेटर समझाने की कोशिश करें, ताकि जब वो डाटा ले रहे हों तो जितने ज़्यादा लोग हैं अगर वो एक जैसे मीनिंग सोच के चीज़ें इकट्ठी करेंगे तो ज़्यादा इम्कान है रिपीटेबिलिटी का। लेकिन दूसरा कैलिब्रेशन से मुराद यह है कि आप सिस्टमेटिक तरीके से उनकी understanding of different sub construct जो है इसको आपस में कंपेयर करें और उसके साथ मैच करने की कोशिश करें जो आप एक्चुअली कन्वे करना चाह रहे थे उन तक, ताकि जब वो डाटा कलेक्शन के लिए जाएं तो डाटा कलेक्ट करने का उनका बैकग्राउंड और पर्सपेक्टिव जो है वो सेम रहना चाहिए। इसके अलावा आप जिसको इंटरकोडर रिलायबिलिटी कहते हैं वो भी देख लीजिए। ये जो बात मैंने वहाँ आपसे पिछले पॉइंट में जिक्र किया ये उसी की फर्दर एलेबोरेशन है।
ये कोडिंग और थीम, थीम्स के ड्रॉ करते वक्त ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बात है जो इंटरकोडर रिलायबिलिटी है। आपके पास डाटा आ गया, अब उस डाटा को कोड्स अलॉट करने हैं, उसमें से थीम्स इवॉल्व करने हैं। तो आपके रिसर्च जो लोग ये काम करने में मसरूफ़ हैं, अगर आप उनकी को एक पेज पे ला सकें in terms of coding process, in terms of thematic जो उसके ड्रॉ करने हैं थीम्स वगैरह, उसके मामले में आप जितना उनको सेम पेज पे ला सकेंगे, इस उतने ही उनके ड्रॉ किए हुए कोड जो हैं वो एक ही चीज़ को ज़ाहिर कर रहे होंगे। तो आप उनको इंडिपेंडेंटली कोडिंग करने दीजिए, फिर उसके बाद उनके दरमियान डिस्कशंस के ज़रिए से किस तरीके से उन्होंने इन कोड्स को अलॉट किया था उस प्रोसेस को देखें और चाहें कि वो एक कंसेंसस पे कभी आ जाए। तो ऐसा करने से आप रिलायबिलिटी ऑफ इंफॉर्मेशन जो है उसको बढ़ा रहे होते हैं, रिलायबिलिटी ऑफ डाटा को इंक्रीज़ कर रहे होते हैं। इसमें जो कोहन्स कापा है, कापा कोएफिशिएंट जिसको आप कहते हैं, या परसेंटेज ऑफ एग्रीमेंट है लोगों की आपस में कोडिंग प्रोसीजर्स का, ये एक टेक्निक है जो आप बड़े इस्तेमाल कर सकते हैं इस चीज़ को हासिल करने के लिए। इसी तरह मेंबर चेकिंग का एक कॉन्सेप्ट पाया जाता है। मेंबर चेकिंग का कॉन्सेप्ट जो है वो बुनियादी तौर पे, जैसे पहले भी मैंने कहा कि आप किसी से जो इन्फॉर्मेशन ली उसको नरेट किया, आप वापस वो इन्फॉर्मेशन उसके पास ले जाएं, उसे कहिए कि आपकी बताई हुई बातों को या आपकी बताई हुई चीज़ों से मैंने ये फाइंडिंग निकाली है, आपकी राय में ये फाइंडिंग आपके ख़यालात का इजहार है या नहीं है, एक्यूरेट इजहार है या नहीं है। अगर नहीं एक्यूरेट है तो फिर इसका मतलब है कि मेरा प्रोसेस ऑफ ड्राइंग इंफॉर्मेशन जो है वो शायद करेक्ट नहीं है। इसी की एक और इनरिच्ड फॉर्म जो रिलायबिलिटी में इस्तेमाल कर सकते हैं वो ट्रायंगुलेशन है। ट्रायंगुलेशन में यह है कि आप एक फिनोमेना को मुख्तलिफ़ लोगों के ज़रिए से इकट्ठा करें। एक ही फिनोमेना जो आप स्टडी कर रहे हैं उसके स्टेक होल्डर्स फ़र्क फ़र्क हैं, आप सबसे अलहदा अलहदा इंफॉर्मेशन इकट्ठी करें। जैसे मैंने आपको टीचर टीचिंग क्वालिटी, किसी टीचर के करेक्टरिस्टिक्स की जब एग्जांपल दी थी, उससे पूछे, उसके स्टूडेंट से पूछे, उसके हेड से पूछें, तीनों तरफ से जो इन्फॉर्मेशन आए उसको आपस में ट्रायंगुलेट करें, ताकि और उसमें से जो तीनों सोर्सेज कंफर्म करें इन्फॉर्मेशन उसको आप अपने पास रख लीजिए। ये जब आप इंटरव्यूज़ और ऑब्जर्वेशंस करते हैं तो उस सूरत हाल में ये टेक्निक ज़्यादा इस्तेमाल की जाती है। और एक बात जो बार बार इससे पहले भी आई और फिर मैं अर्ज़ करता हूँ, एक तरीका ये है कि आप रेगुलर रिफ्लेक्शंस या या रिफ्लेक्सिविटी जिसको कहते हैं, कि क्योंकि ये सब्जेक्टिव नेचर का डेटा होता है, आप इससे एक पॉइंट ऑफ टाइम पे बैठ के एक सिटिंग में जो इन्फॉर्मेशन ड्रॉ करते हैं, मुमकिन है कि वो आपके अपने ख़यालात की वजह से वो मिस इंटरप्रेट हो रही हो, बायसिस की वजह से।
फिर आप ये कर सकते हैं कि आप उस इंफॉर्मेशन को उस करके इंटरप्रेट छोड़ दें, थोड़े दिनों बाद दोबारा आके देखें तो और सोचें कि क्या ये इंफॉर्मेशन वाकई वही है जो उस डेटे से ड्रॉ हो रही है, या इसमें आपकी कोई अपनी राय या चॉइस शामिल है जो उस डेटे का पार्ट नहीं थी। जब आप इसको मल्टीपल टाइम्स आइट्रेट करते हैं तो आप इंश्योर कर पाते हैं कि आपने अपनी बायसेस को अंदर से एलिमिनेट कर दिया है। ऐसा करने से भी डेटे की रिलायबिलिटी जो है वो बेहतर होती है।